Good morning students and my dear parents, आप सभी का Sainik Dream यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर हार्दिक स्वागत है। क्योंकि Sainik School क्लास 6 और क्लास 9 2022 इंट्रेंस एग्जामिनेशन का डेट काफ़ी करीब आ गया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी की तैयारी लगभग पूरी हो गई होगी। दोस्तों, अभी इतना समय नहीं रह गया है कि आप और ज़्यादा नया पढ़ें। अब आप ज़्यादा से ज़्यादा जो अभी तक पढ़ लिया है उसी का बार-बार प्रैक्टिस करें, क्योंकि Sainik School या राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के एडमिशन में अब बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन हो गया है और क्लास फिफ्थ, सिक्स्थ और क्लास एट्थ पढ़ने वाले ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट Sainik School के एंट्रेंस एग्ज़ाम में ज़रूर बैठते हैं। ऐसे में आप जितनी अच्छी तैयारी करेंगे आपका सिलेक्शन का चांसेस उतना ही ज़्यादा होगा। इसी को नज़र में रखते हुए आज के इस वीडियो में लास्ट ईयर यानी Sainik School 2021 entrance exam class 6 का फुल क्वेश्चन पेपर हम डिटेल से देखेंगे, जिससे जो भी नए स्टूडेंट्स हैं जो Sainik School की पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं उनको हिंट्स मिल सके और उनको Sainik School के क्वेश्चन पेपर मॉडल का बिल्कुल करेक्ट आइडिया मिल सके। साथ ही वीडियो के लास्ट में हम एक टिप्स भी जानेंगे जिससे आप दिए गए समय में अपना पूरा क्वेश्चन पेपर बहुत ही आसानी से कर सकते। तो वीडियो को स्किप करके नहीं देखें क्योंकि इससे आपको सही से समझ नहीं आएगा। और यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो भी बच्चे Sainik School या आरएमएस की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित रूप से उनको इस स्कूल से जुड़ी हर अपडेट जानने की जिज्ञासा होती है। तो आप चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हर अपडेट समय से मिल सके। अब देखते हैं कि Sainik School क्लास 6 के एंट्रेंस एग्जाम 2021 का क्वेश्चन पेपर। दोस्तों, Sainik School क्लास 6 का क्वेश्चन पेपर कुल दो भागों में बांटा जाता है। पहला पेपर 1 जिसमें सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी तीन पार्ट होते हैं। सेक्शन ए में मैथ का कुल 50 सवाल पूछा जाता है। हर क्वेश्चन 3 मार्क्स का होता है, यानी मैथ का पेपर 150 मार्क्स का होता है। उसके बाद सेक्शन बी में जीके के 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है। इस प्रकार जीके कुल 50 मार्क्स का लिया जाता है। और सेक्शन सी में इंग्लिश के 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है। तो इस प्रकार यह भी कुल 50 मार्क्स का बनता। अब देखते हैं पेपर 2 को, तो यह इंटेलिजेंस टेस्ट का क्वेश्चन रहता है जिसमें कुल 25 क्वेश्चन पूछा जाता है और हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है। तो यह भी कुल 50 मार्क्स का बनता है। अब ऐसा नहीं है कि पहले आपका पेपर 1 होगा, फिर जब यह कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद आपको पेपर 2 दिया जाएगा।
यह दोनों पेपर एक ही क्वेश्चन बुकलेट में रहता है और इस पूरे क्वेश्चन को कंप्लीट करने के लिए आपको 2 घंटा 30 मिनट का समय दिया जाता है, यानी 150 मिनट में आपको कुल 125 क्वेश्चन कंप्लीट करना है। आपके क्वेश्चन पेपर में भी यह स्पष्ट रूप से लिखा रहता है, यहाँ आप देख सकते हैं। This question paper booklet contains 4 sections. Section A mathematics contains 50 question of 3 marks each. Section B general knowledge, section C language and section D intelligence contain 25 questions of 2 marks per question. In all, the paper consists of 125 questions for a total of 300 marks. Question paper Hindi या रीजनल लैंग्वेज के साथ साथ इंग्लिश में भी रहता है, जिससे बच्चों को समझने में आसानी हो सके। अब सबसे पहले हम लोग सेक्शन ए यानी 2021 में पूछे गए मैथ का क्वेश्चन पेपर देखते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पहला क्वेश्चन है, which option shows fractions arranged in ascending order. Second question in what is the value of 945.341 minus 1042.792 plus 875.435 plus 31.025। दोस्तों इस प्रकार यदि मैं एक एक क्वेश्चन पढ़कर बताता हूं तो काफ़ी समय लगता है, जिससे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो आप वीडियो को पॉज करके एक एक क्वेश्चन आराम से देख सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड नहीं होता है, इसमें जो भी पूछा जाता है वह क्लास 6 तक के सिलेबस के अंदर ही लिया जाता है। अब सेक्शन बी देखते हैं तो इसमें जीके के कुल 25 क्वेश्चन हैं, आप इसे देख सकते हैं। इसी प्रकार सेक्शन सी यानी इंग्लिश के भी 25 क्वेश्चन हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। और फिर लास्ट में पेपर 2 आ जाता है जिसमें इंटेलिजेंस के 25 क्वेश्चन होता है, आप इसे भी यहाँ पे एक एक करके पॉज करके देख सकते हैं। अब हम लोग वो टिप्स जानेंगे जिससे आप 125 क्वेश्चन को आराम से 150 मिनट के अंदर पूरा करके एक बार चेक भी कर सकते हैं। जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने लगते हैं तो सबसे पहले आपको सेक्शन बी यानी जीके के 25 क्वेश्चन कंप्लीट करना है, क्योंकि यह ऑब्जेक्टिव होता है और यदि आपने पढ़ा है या आपको मालूम है तो यह 15 मिनट के अंदर कंप्लीट किया जा सकता है। इस प्रकार आपका एक सेक्शन पूरा हो जाता है। अब आपको सेक्शन ए यानी मैथ के क्वेश्चन करना है। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है क्योंकि यहाँ हर एक क्वेश्चन के लिए 3 मार्क्स दिया जाता है, तो आप इसे आराम से करें, इसमें हड़बड़ाएं नहीं, अन्यथा गलतियां होने के चांसेस बढ़ जाता है। लेकिन एक क्वेश्चन को 1.5 मिनट से ज़्यादा का समय नहीं देना है और इस प्रकार आप यह 50 क्वेश्चन 75 टू 80 मिनट्स में कर लेंगे। अब आपका 95 मिनट बीत चुका है और अभी भी आपके पास 55 मिनट का समय बचा हुआ है। अब आप पेपर टू यानी रीजनिंग का क्वेश्चन कर लें, यह ज़्यादा कठिन नहीं होता है और आप इसे 30 मिनट के अंदर आसानी से कर सकते हैं। इसके बाद सबसे लास्ट में इंग्लिश का पेपर करें और यह भी ऑब्जेक्टिव टाइप का ही रहता है, तो आप इसे 20 मिनट के अंदर कर सकते हैं। इसके बाद तो इस प्रकार आपका यह टोटल समय होता है 145 मिनट। इसके बाद 5 मिनट्स में एक बार आप अपना ओ एम आर सीट को अच्छी तरह चेक कर लें और उसको सबमिट कर दें। दोस्तों, मैंने इसके द्वारा आपको Sainik School पूछे जाने वाले क्वेश्चन पेपर का डिटेल में बताने की पूरी कोशिश किया है। आशा करता हूं कि इससे आप लोगों का जो क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड जो डाउट था वो दूर हो गया होगा। और यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज आप इसे लाइक और अपने उन दोस्तों को भी शेयर जरूर करें जो Sainik School या आरएमएस की तैयारी कर रहे हैं, ताकि आपके फ्रेंड को भी को फायदा पहुंच सके। धन्यवाद।